नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के उनसठवीं पुण्यतिथि पर राज्यपाल और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने दी श्रद्धांजलि। इकतीस मार्च तक बनकर तैयार हो जाएगा flyover. अब बिहार सरकार को जिले से लेकर गांव तक के अस्पतालों को देना होगा हर महीने की रिपोर्ट। बिहार में गंभीर बीमारी पर अगले दो साल में पूरी तरह काबू पा लेने का दावा। अब चले बढ़ते हैं बिहार की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के उनसठवीं पुण्यतिथि पर राज्यपाल और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने दी श्रद्धांजलि। देश रत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के उनसठवीं पुण्यतिथि के अवसर पर राज्यपाल और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित की। भारत के प्रथम राष्ट्रपति भारत रत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी की पुण्यतिथि पर पटना में महाप्रयाण घाट पर आयोजित राजकीय समारोह में पुष्प चक्र अर्पित कर उन्हें शत शत नमन किया गया और श्रद्धांजलि अर्पित की गई। आपको बता दें, देश रत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के पुण्यतिथि पर आयोजित मुख्य राजकीय समारोह में काफी भीड़ देखने को मिली थी। काफी राजनेता शामिल हुए थे जो उन्हें श्रद्धांजलि देने के लिए पहुंचे थे। बिहार में अगले चार दिनों तक मौसम रहेगा शुष्क। बंगाल की खाड़ी से आ रही पछुआ हवा से बिहार में बारिश का आसार बढ़ने वाला है। अगले चार दिनों तक मौसम के शुष्क रहने की उम्मीद है। हालांकि दो दिन पहले मौसम विभाग ने यह संभावना जाहिर की थी कि रविवार से मौसम सामान्य हो जाएगा, लेकिन बंगाल की खाड़ी से आ रही नमी युक्त पछुआ हवा के प्रवाह इस संभावना पर बड़ा असर डाल रहे हैं। इससे राज्य के कई हिस्सों में बादल छाए रहने के साथ ही मेघ गर्जन, बिजली चमकने के साथ हल्की बारिश और कुछ जगहों पर बूंदाबांदी भी हुई है। यूपी की सीमा से सटे भभुआ जिले के कुछ इलाकों में हल्की बारिश बीते दिन देखने को मिली, जिसके बाद मौसम विभाग ने अनुमान लगाया है कि मौसम में सोमवार को भी आकाश में बादल छाए रह सकते हैं। वहीं पटना मौसम विज्ञान केंद्र ने प्रदेश के कई हिस्सों में हल्की बारिश तो कुछ इलाकों में बिजली चमकने का पूर्वानुमान जारी किया है। मौसम विज्ञानियों की माने तो प्रदेश में पछुआ हवा की गति आठ से दस किलोमीटर प्रति घंटा है। फर्जी तरीके से नियुक्ति की गई नर्सों पर होगी एफआईआर दर्ज। फर्जी तरीके से नियुक्त हुई नर्सों पर एफआईआर दर्ज होना तय माना जा रहा है। इसको लेकर 18 फरवरी 2022 के बाद जिलों में नर्सों की तैनाती से जुड़े कागजात को खंगाला जा रहा है, लेकिन अब तक इस दौरान किसी नर्स द्वारा योगदान दिए जाने का मामला हालांकि प्रकाश में नहीं आया है। अगर ऐसा मिलता है तो योगदान देने वाली नर्स के खिलाफ जालसाजी का मुकदमा दर्ज करवाया जाएगा। दरअसल सरकारी अस्पतालों में नौकरी का सपना दिखाकर जालसाजों ने न केवल फर्जी नर्सों की नियुक्ति का प्रचार किया, बल्कि अवैध तरीके से बासठ लोगों को स्टाफ नर्स ए ग्रेड पद पर नियुक्त करते हुए उन्हें बिहार के विभिन्न सरकारी अस्पतालों में तैनात भी करा दिया है। जब स्वास्थ्य विभाग के संज्ञान में यह मामला आया तो फर्जी नियुक्ति के जरिए अस्पतालों में पदस्थापित नर्सों की तलाश में विभाग जुट गया है। इकतीस मार्च तक बनकर तैयार हो जाएगा flyover. बिहार के दरभंगा एयरपोर्ट पर flyover बनने की तैयारी लगभग पूरी हो गई है। दरअसल बिहार के दरभंगा एयरपोर्ट पर विमान सेवाओं को सुगम बनाने और यात्रियों को बेहतर संसाधन और सुविधाओं के लिए तेजी से काम किया जा रहा है। एनएच पाँच सत्ताईस बीस सड़क से एयरपोर्ट के वर्तमान टर्मिनल तक सीधे पहुंचने के लिए एक flyover का निर्माण कार्य 31 मार्च तक पूरा कर लिया जाएगा। वहीं एयरपोर्ट पर पार्किंग की समस्या को हल करने के लिए तेजी से प्रयास किए जा रहे हैं। वहीं टर्मिनल भवन से सटे वन विभाग की जमीन पर पार्किंग बनाने का प्रस्ताव एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया को भेजा गया है। अथॉरिटी से अनुमति मिलते ही पार्किंग बनाने की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। इससे एयरपोर्ट के बाहर सड़क पर वाहन खड़े करने की समस्या से लोगों को राहत मिलेगी। टीबी उन्मूलन को लेकर चलेगा जन आंदोलन। टीबी उन्मूलन को लेकर जन आंदोलन चलने वाला है। इसको लेकर जागरूक धर्म गुरु भी करेंगे। दरअसल स्वास्थ्य विभाग ने टीबी उन्मूलन की दिशा में महत्वपूर्ण कदम उठाने का फैसला किया है। विभाग के द्वारा मार्च को जन आंदोलन के रूप में मनाया जाएगा। टीबी उन्मूलन को लेकर स्वास्थ्य विभाग संकल्पित है। इसको लेकर जिले में जन आंदोलन के रूप में अभियान चलाए जाने की तैयारी है। वहीं इस बार धार्मिक संस्थाओं के प्रमुख भी लोगों को जागरूक करेंगे। इसमें राष्ट्रीय यक्ष्मा उन्मूलन कार्यक्रम के अंतर्गत उपलब्ध सुविधाओं, निक्षय पोषण योजना आदि विषय पर व्यापक जानकारी दी जाएगी। 24 मार्च तक टीबी हारेगा देश जीतेगा कैंपेन के तहत विभिन्न गतिविधियों का आयोजन होगा। टीबी उन्मूलन अभियान में महिलाओं की सहभागिता सुनिश्चित करने पर विशेष जोर है। ट्वीट कर Jiten ram manjhi ने कहा, अभी पूरी तरह से स्वस्थ हूं। अस्पताल में से घर लौटे Jiten ram manjhi ने ट्वीट कर कहा कि अभी मैं पूरी तरह से स्वस्थ हूं। दरअसल कुछ दिनों पहले बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री Jiten ram manjhi को लेकर खबरें आई थी कि उनकी तबीयत बिगड़ गई है, जिसकी वजह से Jiten ram manjhi को पटना के मेदांता अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। अब इसको लेकर हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के प्रवक्ता दानिश रिजवान ने बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री Jiten ram manjhi को ब्रेन स्ट्रोक आने की खबरों को सिरे से खारिज कर दिया है। उन्होंने कहा कि वो पूरी तरह से ठीक है। पटना के मेदांता अस्पताल में उनका रूटीन चेकअप किया गया है। वहीं इससे पहले Jiten ram manjhi ने भी ट्वीट कर कहा कि स्वास्थ्य रूटीन चेकअप को लेकर पटना के एक अस्पताल गया था, अभी पूरी तरीके से स्वस्थ हूं। सभी शुभ चिंतकों को धन्यवाद। बिहार विधान परिषद चुनाव पर छाया संकट का बादल। बिहार विधान परिषद चुनाव पर संकट के बादल छाए नजर आ रहे हैं। दरअसल बिहार विधान परिषद चुनाव को लेकर राजद गठबंधन की तरफ से प्रत्याशियों का नाम तो करार कर दिया गया है, लेकिन अभी एनडीए ने उम्मीदवारों का ऐलान नहीं किया है। इस बीच चुनाव को लेकर संशय की स्थिति बनी हुई है। दरअसल बिहार में 24 सीटों पर एमएलसी का चुनाव होना है। इस चुनाव में स्थानीय निकाय के प्रतिनिधि भी हिस्सा लेने वाले हैं। पंचायत चुनाव में देरी की वजह से विधान परिषद चुनाव में वैसे ही देरी हुई है। जो हालत है उससे संकेत आगे भी यही मिल रहे हैं कि चुनाव में और भी ज्यादा देरी होने की पूरी पूरी प्रबल संभावनाएं हैं। अब तक निर्वाचन आयोग की तरफ से तारीखों का ऐलान हालांकि नहीं हुआ है। राजनीतिक दल तैयारियों में लेकिन जुटे हुए नजर आ रहे हैं। अब बिहार सरकार को जिला से लेकर गांव तक के अस्पतालों को देना होगा हर महीने की रिपोर्ट। अब बिहार सरकार को जिला से लेकर गांव तक के अस्पतालों को हर महीने की रिपोर्ट देनी होगी। अक्सर ग्रामीण क्षेत्र के छोटे अस्पतालों में ऐसी शिकायतें आती हैं कि अस्पतालों में रोजाना ताला नहीं खुलता है, डॉक्टर और नर्स कभी-कभी ही आते हैं। इसको लेकर सरकार इसकी मुश्किलें अब दूर करेगी। उनकी शिकायत है कि इसके लिए अस्पताल में स्टाफ की तैनाती जरूर हो, जिसको लेकर अब राज्य सरकार ने जिले से लेकर गांव देहात में तैनात डॉक्टर स्वास्थ्य सेवा की नियमित मॉनिटरिंग का फैसला किया है। ये व्यवस्था बगैर विभाग को सूचना दिए गायब रहने की प्रवृत्ति पर रोक लगाने के लिए की जा रही है। संबंधित जिले प्रखंड में तैनात डॉक्टर, नर्स या दूसरे पैरामेडिक्स कब कब सेवा से गायब रहे हैं, जिलों से ये रिकॉर्ड दिया जाएगा और सख्ती से कार्रवाई की जाएगी।
Bihar के स्कूली शिक्षा में घट रहा लैंगिक अंतराल। Bihar के स्कूली शिक्षा में लैंगिक अंतराल घट रहा है। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021-22 के मुताबिक Bihar के स्कूली शिक्षा में लैंगिक अंतराल घटता हुआ नजर आ रहा है। साथ ही शिक्षा में सामाजिक असमानता के घटने के भी सुखद संकेत दिख रहे हैं। दरअसल साल 2012-13 से 2019-20 के बीच एससी एसटी कोटे के विद्यार्थियों के नामांकन में क्रमशः तैंतीस दशमलव चार और पचास दशमलव पांच शून्य फीसदी का इजाफा हुआ। वहीं शिक्षा में सामाजिक असमानता में कमी आ रही है। दूसरी तरफ 2019-20 में प्रदेश के स्कूलों में हुए कुल दो सौ आठ दशमलव सात छह नामांकन में लड़कों की संख्या एक सौ छह दशमलव तीन सात लाख थी, जो लड़कियों की संख्या एक सौ दो दशमलव तीन नौ लाख से कुछ ही अधिक रही। रिपोर्ट ने अनुशंसा की है कि लैंगिक अंतराल को कम करने के लिए और अधिक प्रयासों की जरूरत है। कोरोना महामारी की वजह से कृषि के यंत्रीकरण पर लगा ब्रेक। कोरोना महामारी के दौरान Bihar के किसानों को पिछले दो साल में काफी नुकसान उठाना पड़ा है। किसानों को व्यक्तिगत तौर पर प्रभावित तो किया ही गया है, साथ ही इसका असर कृषि क्षेत्र के यंत्रीकरण पर भी पड़ा है। आंकड़ों के अनुसार सरकार से अनुदान लेकर चार तरह के कृषि यंत्रों की खरीद बिल्कुल नहीं हुई है। इसमें combine harvester, zero tillage, power tiller और शारीरिक शक्ति चालित कई उपकरण शामिल है। कृषि विभाग के आंकड़ों के अनुसार महज दो यंत्र खरीदे गए, जिनमें पंप सेट और थ्रेशर शामिल है। ये नुकसान अधिकारियों को कोताही की वजह से भी हुई है। यही वजह रही है कि अनुदान के तहत कृषि यंत्रों की बहुत ही सीमित खरीदारी हुई है। Bihar में एक गंभीर बीमारी पर अगले दो साल में पूरी तरह काबू पा लेने का दावा। Bihar में एक गंभीर बीमारी पर अगले दो साल में पूरी तरह से काबू पा लेने का दावा किया जा रहा है। यह दावा किसी और ने नहीं बल्कि राज्य के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने किया है। उन्होंने राज्य के आंकड़े साझा करते हुए साफ शब्दों में कहा है कि छह जिलों को छोड़कर यह बीमारी अब नियंत्रण में देखने को मिल रही है। दरअसल Bihar तेजी से कुष्ठ उन्मूलन की दिशा में काम कर रहा है। बीते कुछ साल में राज्य ने कुष्ठ उन्मूलन की दिशा में बेहतर कार्य किए हैं, जिसका परिणाम ही यही है कि अब कुष्ठ उन्मूलन के नजदीक है। नवंबर 2021 तक करीब 17 लाख कुष्ठ रोगियों को रोग मुक्त किया जा चुका है। राज्य में कुष्ठ उपचार के लिए बहुचिकित्सा प्रणाली उन्नीस सौ छियानवे से संतानवे लागू की गई थी, जिसके तहत एमडीटी की दवा प्रत्येक स्वास्थ्य केंद्रों पर मुफ्त में लोगों को दी जाती है। सरकार का दावा है कि बहुचिकित्सा प्रणाली प्रणाली के अंतर्गत छह महीने में एक साल तक डॉक्टर सेवा उपलब्ध करा देने पर कुष्ठ रोगी पूर्णतः ठीक होकर रोग मुक्त हो जाते हैं। Bihar में पुलिसकर्मियों की बहाली अब प्रति लाख आबादी पर होगी। एक सौ सत्तर पुलिसकर्मी। Bihar में पुलिसकर्मियों की बहाली तेज होने वाली है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इसको लेकर के साफ शब्दों में बताया है कि प्रति लाख आबादी पर एक सौ सत्तर पुलिसकर्मियों की तैनाती हमारी प्राथमिकता है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा है कि पुलिस की सक्रियता के कारण अपराध में काफी कमी देखने को मिल रही है। सशक्त पुलिसिंग के लिए इनकी संख्या बढ़ाकर एक लाख बयालीस हजार करने की हमारी योजना है, लेकिन सिलेक्शन का काम जितनी तेजी से होना चाहिए फिलहाल वो नहीं देखने को मिल रहा है। इसमें तेजी लाने के निर्देश उन्होंने संबंधित इकाइयों को दिए हैं। Bihar में एक लाख की आबादी पर एक सौ पंद्रह पुलिस की संख्या अभी फिलहाल वर्तमान समय में निर्धारित है। इस को ही बढ़ाते हुए प्रति लाख आबादी पर एक सौ पैंसठ से एक सौ सत्तर पुलिस बल करना है। कई राज्यों में एक लाख की आबादी पर एक सौ नब्बे से एक सौ पंचानवे पुलिसकर्मियों की संख्या भी है।
Bihar में परिस्थितियों के कारण भाजपा के साथ गठबंधन करने को तैयार हुई JDU. Bihar में परिस्थितियों के कारण भाजपा के साथ गठबंधन करने को लेकर JDU तैयार नजर आ रही है। दरअसल भाजपा और JDU के गठबंधन में अक्सर किसी न किसी मुद्दे पर खींचातानी जारी रहती है, जिसके कारण कई बार दोनों पार्टियों के संबंध को लेकर सवाल उठते रहते हैं और उनके टूटने की संभावना भी जताई जाती है। खासकर यूपी चुनाव को लेकर दोनों पार्टियों के बीच गठबंधन नहीं हो पाने से JDU का एक तबका नाराज है। इन सबके बीच अब पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने साफ कर दिया है कि Bihar में भाजपा के साथ मौजूदा गठबंधन सिर्फ परिस्थिति के कारण है। रूस यूक्रेन महायुद्ध में Bihar को करोड़ों रुपए का नुकसान। रूस और यूक्रेन के बीच चल रहे महायुद्ध में Bihar को करोड़ों रुपए का नुकसान हो रहा है। हालांकि इस युद्ध में ना तो भारत शामिल है और ना ही Bihar की कोई भूमिका है। बावजूद इसके यूक्रेन की तबाही से Bihar की अर्थव्यवस्था को भारी नुकसान होना तय माना जा रहा है। दरअसल Bihar में तकरीबन 6000 किलोमीटर दूर यूक्रेन में युद्ध चल रहा है, लेकिन इस युद्ध से Bihar के व्यापारियों को बड़ा झटका लगना तय है। जैसे जैसे रूस हर दिन यूक्रेन पर आसमान से लगातार हमले कर रहा है, वैसे वैसे Bihar के भागलपुर को इससे बड़ा नुकसान होने की उम्मीद है। दरअसल सिल्क सिटी के नाम से दुनिया भर में मशहूर भागलपुर के रेशमी वस्त्रों की डिमांड पूरी दुनिया में है। यूक्रेन और रूस दोनों ही देश में भागलपुर से सिल्क उत्पाद का निर्यात किया जाता है। इंडिया वर्सेस श्रीलंका के तीसरे टी में डबल अवार्ड जीतने वाले श्रेयस अय्यर ने बताया उनके लिए कौन सी पारी बेस्ट। इंडिया वर्सेस श्रीलंका तीसरे टी डबल अवार्ड जीतने वाले श्रेयस अय्यर ने बताया है कि उनके लिए कौन सी पारी बेस्ट रही है। श्रेयस अय्यर ने मैच के बाद कहा कि मैं काफी अच्छे तरीके से अपने शॉट्स को टाइम कर रहा था। आपको इस मौके आपको जब मौका मिले तो आप इस तरह के प्रदर्शन करें तो काफी अच्छा महसूस होता है। आज का क्रिकेट में डबल पेस था। अपने इंजरी के बाद मैंने अच्छी तरह से वापसी की है। ये सफर इतना आसान नहीं था। मेरे लिए सीरीज में तीनों पारियां ही अच्छी रही, लेकिन दूसरी टी में खेली गई पारी सबसे खास थी। दरअसल श्रीलंका के खिलाफ खेली गई तीन मैचों की टी सीरीज में एक बार भी आउट नहीं होने वाले भारतीय बल्लेबाज श्रेयस अय्यर को उनके शानदार प्रदर्शन के लिए मैन ऑफ द मैच के साथ साथ मैन ऑफ द सीरीज का खिताब भी दिया गया। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है परवेज आलम, गजेंद्र सिंह, रामबरन सहनी, अभय कुमार सिंह, मनीषा कुमारी, नंदू कुमार, राजकुमार, राजेश्वर कुमार, संदीप कुमार, सूरज कुमार, जितेंद्र ठाकुर, उमेश प्रकाश ऑफिशियल। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। में से जो भी यूजर हमारे सवालों का सही जवाब देंगे उनके नाम हम वीडियो के अंत में लेने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। हालांकि सवाल की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप रोजगार से जुड़े समाचार से अपडेटेड रहना चाहते हैं तो आप हमारे दूसरे यूट्यूब चैनल जीओवीपीवीटी को जरूर सब्सक्राइब करें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार Bihar के ग्रामीण इलाकों में अस्पतालों की व्यवस्था सही है या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।